नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Acifon sp tablet के बारे में। जैसे कि दोस्तों दर्द और सूजन इन दोनों को ठीक करने के लिए इसके यूज किए जाते हैं। इसके अलावा भी कौन कौन सा कंडीशनों में आप इस Acifon sp tablet को उपयोग कर पाएंगे, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको देने वाले हैं। यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। आइए जानते हैं इस Acifon sp tablet के अंदर आपको कौन कौन सा इंग्रेडिएंट देखने को मिलती है। एसिक्लोफिनेक 100 एम जी, पैरासीटामोल 325 एम जी एंड सेरेटियोपेप्टिडेस 15 एम जी उपयोग किए गए हैं। दोस्तों Zenon life science private limited company द्वारा इस Acifon sp tablet को मैन्युफैक्चरिंग किए जाते हैं। अगर इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो दोस्तों 10 टैबलेट की एक स्ट्रिप आती है जिसकी एमआरपी एक सौ आठ रुपये के आसपास आपको देखने को मिल जाएंगे। अभी बात कर लेते हैं दोस्तों कौन कौन सा कंडीशनों में आप इस Acifon sp tablet को उपयोग कर पाएंगे। जैसे कि दोस्तों एसिक्लोफिनेक और serratiopeptidase non steroidal anti inflammatory drug है, वही पैरासीटामोल एक एनाल्जेसिक और बुखार को कम करने के लिए इसके उपयोग किए जाते हैं। अभी बात कर लेते हैं दोस्तों कौन कौन सा कंडीशनों में आप इस Acifon sp tablet को उपयोग कर पाएंगे। जैसे कि दोस्तों joint pain, muscle pain, fever, rheumatic osteoarthritis, osteoarthritis, इन सभी समस्या को ठीक करने के लिए इस Acifon sp tablet को उपयोग किए जाते हैं। इसके अलावा भी यदि किसी व्यक्ति को एक्सीडेंट की वजह से किसी जगह पर बहुत ज़्यादा रेडनेस या फिर स्वेलिंग हो गई हो, इस सिचुएशन में भी आप इस Acifon sp tablet को उपयोग कर पाएंगे। अगर इसके डोसेस के बारे में बात करें तो दोस्तों एक एडल्ट व्यक्ति सुबह शाम एक एक गोली खाना खाने के बाद ले सकते हैं। अभी बात कर लेते हैं यदि आप इस Acifon sp tablet को लेते हैं क्या क्या आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे नोजिया, वॉमिटिंग, कब्ज। यदि इनमें से किसी भी तरीके का साइड इफेक्ट आपको इस Acifon sp tablet को लेने के बाद देखने को मिलती है, आप इस Acifon sp tablet को उपयोग ना करें, बंद कर दे और आपके नज़दीकी किसी डॉक्टर से कंसल्ट करें। अभी बात कर लेते हैं दोस्तों प्रिकॉशन के बारे में, कौन कौन सा बातों को ध्यान में रखते हुए आपको इस Acifon sp tablet को लेना है। लेते समय इसका एक्सपायरी चेक कर ले, ओवरडोज इसे यूज ना करे। प्रेगनेंसी लेडी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को भी इस Acifon sp tablet को नहीं लेना है। उम्मीद करता हूँ आपको Acifon sp tablet के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। आपके साथ मिलते हैं नेक्स्ट में और एक न्यू मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.